patni ke gulam। एक राज्य में नंद नामक राजा राज्य करता था। राजा नंद अत्यंत पराक्रमी और शक्तिशाली था। उसका राज्य चारों दिशा में फैला हुआ था। राजनंद की पत्नी अत्यधिक सुंदर थी, लेकिन स्वभाव से बहुत तीखी थी। राजा नंद अपनी पत्नी को अत्यधिक प्रेम करता था और उसके रूठ जाने पर मनाना के लिए कुछ भी कर सकता था। राजा नंद का एक मंत्री था जो अत्यधिक विद्वान और शास्त्रों में पारंगत था। राजा अपने मंत्री पर बहुत भरोसा करता था और शासन चलाने में मंत्री की सलाह अवश्य लेता था। मंत्री की पत्नी का स्वभाव भी बहुत कठोर था। एक बार मंत्री की पत्नी रूठ गई और बहुत मनाने पर नहीं, भी नहीं मानी। तब मंत्री बोला, प्रिय, तुम्हारा रूठना किस प्रकार दूर हो सो कहो। तुम जो कहोगी मैं वही कार्य करूँगा जिससे तुम प्रसन्न हो जाओ। मंत्री की पत्नी बोली, मैं तभी मानूँगी जब तुम अपने बाल मुंडवा लो और मेरे पैरों में गिरकर मुझे मनाओ। मंत्री ने वैसा ही किया जैसा उसकी पत्नी बोली थी। मंत्री के ऐसा करने से वह खुश हो गई और उस दिन राजा की पत्नी भी रूठ गई और राजा के मनाने पर भी नहीं मानी। अंत में राजा ने कहा, प्रिय, तुम्हारा रूठना मेरी मृत्यु के समान है। तुम ही बतलाओ मैं तुम्हें कैसे मनाऊं। राजा की पत्नी बोली, मैं चाहती हूँ तुम्हारा मुँह में लगाम लगाकर तुम्हारे ऊपर बैठ जाऊँ और तुम घोड़े की तरह हिनहिनाते दौड़ो। राजा ने रानी की इच्छा पूरी की और खुद घोड़ा बन गया। यह बात धीरे धीरे मंत्रिमंडल तक भी पहुँच गई। दूसरे दिन राज दरबार लगा था। राजा ने मंत्री को देखकर पूछा, मंत्री जी, आपने किस कारण से अपना सिर मुंडवाया? जिस कारण से पुरुष अपने मुँह में लगाम डालकर घोड़े की तरह हिनहिनाते हुए दौड़ लगाते हैं। यह बात सुनकर राजा बहुत लज्जित हुआ। दोस्तों, ये कहानी से शिक्षा मिलती है, हमें अपनी मर्यादा के विरुद्ध ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए जिससे लोगों के सामने शर्मिंदा होना पड़े। दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आई होंगी। पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।